नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि छोटी मशीन से आप टाँकी बांध सकते हैं क्या, मतलब जैसे कि बड़ी मशीन में टाँकी लीवर होता है इसको बांध सकते हैं, कि छोटी मशीन में भी ऐसे आप बांध सकते हैं। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि छोटी मशीन में भी आप टाँकी लगा सकते हैं। कैसे लगाना है वो मैं इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। अब हम देखिए हम इसमें लगाते हैं सिलाई। अब मान लीजिए यहाँ पर हमको टाँकी लगाना है, तो ये देखिए, ये देखिए ये टाँकी लग गई और फिर सीधे ले आए। ये देखिए, ये देखिए, अब हम एक हाथ अपना वो फिर नीचे करा, ये देखिए, ये देखिए टाँकी, तो ये देखिए टाँकी हमारी लग गई। कहीं पर भी आपको लगाना हो तो इसी तरीके से लगा सकते हैं। अब मान लीजिए हमको नीचे उत-, अब मान लीजिए हमको नीचे उतारना है, तो अब हमको टाँकी बांधना है। यहाँ पर मान लीजिए बांधना है मोटे पे, चलिए मो-, मोटे पे बांधते हैं। तो हम देखिए फिर हमने ऊपर कर दिया, सीधी चलने लगी, फिर हमने नीचे ये बंद गई और उसके बाद फिर ये आप टाइट कर दें। अब देखिए बहुत से लोगों की मशीन जो है पुरानी हो जाती है तो उनका ये चीज़ उनकी बिल्कुल फ्री हो जाती है, ये चाल उनकी फ्री हो जाती है। अगर वो ऊपर करते हैं, इस-, इसको टाइट कर देते हैं तब भी वो फ्री रहती है। तो इसका क्या कारण होता है, इसके अंदर एक पेंच लगा होता है, वो पेंच लूज हो जाता है, उसकी वजह से ये अंदर से फ्री हो जाती है। तो अगर ये अगर आपके मशीन में प्रॉब्लम हो तो इसको भी सही कर सकते हैं। इसके लिए ऊपर आई बटन में आपको वीडियो एक मिल जाएगा, मिल जाएगा, वो आप देख के और अंदर से पेंच इसको टाइट कर सकते हैं। बस एक बार पेंच का से लगाना होता है, टाइट करना और कुछ नहीं। तो इस तरीके से दोस्तों आप मशीन से इससे टाँकी बांध सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए ये जो मशीन है ये आप पावदान पे रखेंगे तभी आप टा-, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन क्या है, अगर आप हाथ से चला रहे हैं इसका तो आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अब उसकी वजह क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए एक हाथ से आपने कपड़ा रोक रहे हैं, ओके ठीक है ना, एक हाथ से आप इसको चला रहे हैं, ऐसा करके इसको चला रहे हैं। तो अब आप इसको च-, अगर छोड़ देंगे, छोड़ कर टाँकी लगाएंगे तो मशीन आपकी रुक जाएगी। तो आप अगर आप नीचे भी कर देंगे या ऊपर कैसे कर पाएंगे, एक हाथ से हो नहीं सकता, क्योंकि एक हाथ से या तो आप मशीन चलाएं या फिर जो है ये टाँकी बांधें। तो ये पावदान से ही आप कर सकते हैं, और या फिर आप मोटर चला रहे हैं मोटर से कर सकते हैं। अब दोस्तों दूसरा तरीका मैं इसमें बताऊंगा आपको जिससे आप टाँकी हाथ से बांध सकते हैं। कहने का मतलब अगर इससे आपका इस्तेमाल करने का मतलब कोई इरादा नहीं है कि आपका ये प्रॉब्लम है इसमें या फिर कुछ भी है, तो आप हाथ से भी इसको बांध सकते हैं। तो हाथ से कैसे बांधना है वो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसमें।
तो दोस्तों अब हम इसको हाथ से बांधते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बांध के दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपको बांधना है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसको डिटेल से। तो देखिए ये बंध गई। अब मैं आपको देखिए तीन हमने बांधी, अब मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे कि ये जो हाथ है हमारा, इस हाथ से हमको बैक साइड में कपड़ा खींचना होता है और हल्का सा बूट उठा देना है। देखिए अगर आप हल्का सा बूट उठा के और बैक के लिए कपड़ा हल्का सा खींचेंगे, जितनी भी लंबी आपको टाँकी बांधना है उतना आपको कपड़ा खींचना है और उसके बाद उसके बाद छोड़ देना है। अब वो फिर तुरंत ही टाँकी बंध जाएगी। तो इस तरीके से आप इसको आसानी से हाथ से टाँकी बांध सकते हैं। अब ये तो हो गई कि आप पावदान से किस तरीके से बांधना है आपको। पावदान से मतलब आप इस तरीके से बांध सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ हाथ से बांधने का तरीका। ये देखिए तो हाथ से कैसे बांधते हैं। देखिए हमने चलाया और आपको एक हाथ से सिर्फ कपड़ा खींच लेना है, बूट नहीं उठाना है, सिर्फ कपड़ा खींच लेना है। क्योंकि आप बूट उठाएंगे तो मशीन से कपड़ा कैसे खींचेंगे या फिर चलाएंगे कैसे, तो ये प्रॉब्लम होती है। तो देखिए हम एक हाथ से सिर्फ चला रहे थे और हमने सिर्फ कपड़ा बैक के लिए खींचा और ये टाँकी बंध गई। तो अगर ज़्यादा बूट आपका मतलब दाब है तो दाब को थोड़ा सा कम कर लें और उसके बाद टाँकी आराम से बांध सकते हैं। तो इस तरीके से आपको बांधना है छोटी मशीन से टाँकी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।